दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम बात करेंगे एक्सरसाइज 9.5 के बारे में, जो कि है क्लास 8th मैथ की NCERT बुक हम कर रहे हैं। तो इसके आज हम चार क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो चार क्वेश्चन सोल्व करेंगे क्योंकि काफ़ी बड़ी एक्सरसाइज है, तो इसके सिर्फ हम आज चार क्वेश्चन ही सोल्व करेंगे। तो नेक्स्ट जो चार क्वेश्चन है वो नेक्स्ट लेक्चर में सोल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, use a suitable identity to get each of the following products. अब ये आइडेंटिटी से क्या मतलब है कि इनकी जो पहचान है वो किस तरह से है, उनको हमें पहचानना है, सुटेबल आइडेंटिटी का यूज़ करना है और फिर हम इनको सॉल्व करेंगे। तो ये देखिए, जैसे कि ये है x प्लस थ्री, ये भी x प्लस थ्री है, दोनों सेम हैं। तो यहाँ पे जो इनकी एक आइडेंटिटी बनती है, यानी कि ये a प्लस बी का स्क्वायर बनता है। इसको हम क्या बोलते हैं, a प्लस बी का स्क्वायर। अभी हम देखेंगे। पहले जो ये पूरा क्वेश्चन है आप या तो नोट कर लीजिए या फिर अपनी बुक जो है खोल लीजिए, एक्सरसाइज 9.5, क्योंकि हम बार-बार जो है इस क्वेश्चन पे नहीं आएंगे, हम इसको सोल्व करते चलेंगे। तो ये क्वेश्चन जो है आप नोट कर लीजिए। पहला है जो हमारा क्वेश्चन है वो है x प्लस थ्री और x प्लस थ्री, तो कौन सी सुटेबल आइडेंटिटी है उसकी बात करते हैं। तो इसके अंदर जो है हम बात करते हैं कि देखिए पहले हम दो फॉर्मूले डिस्कस कर लेते हैं। एक होता है हमारे पास a प्लस बी का स्क्वायर, a प्लस बी का स्क्वायर, जिसको हम लिखते हैं a square plus b square plus two A B. ये फॉर्मूले हैं, आपको नोट करने हैं, ये फॉर्मूला नोट कर लीजिए। इसी तरह से दूसरा फॉर्मूला है a माइनस बी का स्क्वायर, तो यहाँ पे माइनस आ गया। अब यहाँ पे क्या रहेगा, a square plus b square तो रहेगा, लेकिन माइनस जो है टू ए बी आ जाएगा। अब देखिए ए ये है, इसमें बी ये है, तो ए का स्क्वायर यानी कि इसका, इसका स्क्वायर यानी कि ये, और टू, टू को मल्टीप्लाई किया किससे, ए से और बी से, यानी कि दोनों नंबर से टू को मल्टीप्लाई किया। प्लस वाले में सारे प्लस हैं, माइनस वाले में सिर्फ यहाँ पे माइनस आ जाएगा, फॉर्मूला सेम रहेगा। एक और तरीके से हम इसको लिख सकते हैं, जो हमारा इस तरह का a square plus b square plus जो टू ए बी है, इसको हम एक और तरीके से लिख सकते हैं। वो हमारा होता है ए का स्क्वायर प्लस जो इसके साथ हमारा ये है, जैसे कि मान लीजिए दो होंगे इसके अंदर, इसको हम ऐसे समझते हैं। मान लीजिए जो पहला क्वेश्चन है हमारा वो है x प्लस थ्री, यही है, और उसको x प्लस थ्री से ही हमें मल्टीप्लाई करना है, तो सेम है। तो इसको हम इसी आइडेंटिटी को कैसे लिख सकते हैं, x का स्क्वायर यानी कि इसका स्क्वायर, जो ये पहला वर्ड है इसका स्क्वायर, प्लस जो ये दूसरा वर्ड है इसके अंदर और इसके अंदर, दोनों को हम ऐड कर देंगे, थ्री प्लस थ्री ये हो जाएगा, यानी कि इसको और इसको ऐड कर दिया, और ये जो पहला नंबर था इसके साथ इसको मल्टीप्लाई कर देंगे।
ये हो जाएगा प्लस फिर जो ये हमने ऐड किए हैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यानी कि ए स्क्वायर लिख लीजिए, ये देखिए ए स्क्वायर है, ये बी का स्क्वायर है, देखिए एक्स का स्क्वायर या इसका स्क्वायर, तो A square plus B square और टू ए बी क्या आएगा, सिक्स एक्स आएगा, और यहाँ पर भी देखिए three plus three six x आएगा। यानी कि चाहे तो आप ये फॉर्मूला यूज़ कर लें A square plus B square plus two A B वाला, चाहे ये कर लें कि एक्स का स्क्वायर और इसका स्क्वायर यानी कि थ्री इंटू थ्री इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लें और फिर जो है इन दोनों को प्लस करके इसके साथ मल्टीप्लाई कर दें, तो ये जो दोनों हैं ये बिल्कुल सेम है। तो ये ध्यान रखिएगा, चाहे ये टर्म आप यूज़ कर लें चाहे ये यूज़ कर लें, आंसर सेम ही रहेगा। तो यहाँ पे देखिए हमने क्या किया, ये वाली टर्म यूज़ की है। अब इसमें आप जो है देखिए x प्लस थ्री है और x प्लस थ्री है, तो इसमें ये क्या आ जाएगा, x प्लस थ्री का स्क्वायर आ जाएगा। कहने का यहाँ पे ये मतलब है कि x प्लस थ्री का स्क्वायर आ जाएगा, और जिसको आप कैसे सॉल्व करेंगे, a का स्क्वायर यानी कि x का स्क्वायर, b का स्क्वायर प्लस थ्री थ्री का स्क्वायर क्या आ जाएगा nine plus two A B यानी कि two multiply by x multiply by three यानी कि two into x into three ये आ जाएगा। तो ये क्या आ जाएगा, x square plus nine plus three into two six, six x, x square six x plus nine जो है इसका आंसर आ जाएगा। चाहे आप इससे निकाल लीजिए, इससे देखिए x square plus six x plus nine, इससे भी वही आंसर आएगा। तो कोई भी आइडेंटिटी ए प्लस बी के स्क्वायर में आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये दोनों लेकिन हमें पता होने चाहिए कि किस तरह से हमें करनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ले लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, वो आपने नोट कर लिए हैं या अपनी बुक को आप ओपन कर लीजिए। टू वाई प्लस फाइव को हमें टू वाई प्लस फाइव के साथ ही मल्टीप्लाई करना है। तो जो सेकंड क्वेश्चन ये है, अब यही है ए और बी है, यानी कि यहाँ पे ये क्या आ जाएगा, टू वाई प्लस फाइव का होल का स्क्वायर आ जाएगा क्योंकि सेम टर्म है। और इसका जो फॉर्मूला है ए का स्क्वायर यानी कि टू वाई का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी कि फाइव का स्क्वायर। ये हम अभी पूरा कर रहे हैं, आगे आगे हम फटाफट से चलेंगे। प्लस टू इंटू ए, अब इसमें ए ये है, ये ध्यान रखिएगा, बी ये है, ए ये है, बी ये है, तो ए का स्क्वायर ये हो गया, बी का स्क्वायर ये हो गया, two A B, two into two Y into B यानी कि फाइव। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू का स्क्वायर क्या हो गया फोर, और वाई का स्क्वायर क्या हो जाएगा, वाई का स्क्वायर ही रह जाएगा। फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा twenty five plus two into two four, four into five twenty, twenty और इनके साथ क्या है वाई, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा four y square plus twenty y और प्लस ट्वेंटी फाइव। आसान है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसके अंदर है हमारे पास two a minus seven, two a minus seven और दूसरी भी जो टर्म है वो है टू ए माइनस सेवन। अब देखिए टू ए माइनस सेवन है, माइनस है यहाँ पे दोनों में, यानी कि ये जो होल स्क्वायर बनेगा टू ए माइनस सेवन का होल स्क्वायर इस तरह से बनेगा। और इसके अंदर कौन सा फॉर्मूला लगेगा, इसको अगर आप ए मान लें और इसको आप बी मान लें तो ए का स्क्वायर यानी कि टू ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी कि जो सेवन है यहाँ पे क्या है सेवन बी और minus two a b, two into two a into seven ये रहेगा। तो यहाँ पे देखिए क्या आ गया, फोर ए का square, two into two four और ए का square forty nine minus seven into two fourteen, fourteen into two twenty eight minus twenty eight a. आप इसको ऐसे अरेंज कर लेंगे, four a square minus twenty eight a plus forty nine, ये इसका आंसर आ जाएगा। आसान है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास three a minus one by two ये है, और इसी तरह से दूसरी भी जो टर्म है वो है three a minus one by two, यही टर्म है, तो सेम टर्म है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, three a minus one by two का होल का स्क्वायर ये आ गया, यानी कि ए माइनस बी का स्क्वायर बन गया। तो आप जब इसको ओपन करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, तो थ्री ए का स्क्वायर ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी कि हाफ का square plus two a b, two into three a into one by two ये आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, नाइन ए का square plus one by two का स्क्वायर क्या आ जाएगा, वन बाई फोर आ जाएगा। और यहाँ पे जब आप मल्टीप्लाई करेंगे टू से टू कट आउट, यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस सॉरी माइनस रहेगा, यहाँ यहाँ माइनस क्योंकि यहाँ माइनस है तो माइनस रहेगा इस फॉर्मूले में, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस थ्री ए। तो इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो ये टर्म आप सॉल्व कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट टर्म को सॉल्व करते हैं। इस तरह से आप जो है फटाफट से इसको सॉल्व कर सकते हैं। One point one m minus zero point four ये टर्म है हमारे पास, और इसको मल्टीप्लाई करना है वन पॉइंट वन एम प्लस, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा यहाँ प्लस है, ज़ीरो पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करना है, यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है। इस तरह का कोई भी फॉर्मूला बनता है, यानी कि अगर आपके पास क्या हो ए माइनस बी और उसी के साथ जो हो ए प्लस बी, तो ये किसके बराबर आएगा, ये हमें याद रखना है। ये हमारा होता है a square minus b square के बराबर, सीधा, इसके अंदर टू ए बी वगैरह कुछ नहीं आएगा। यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, यानी कि ये a square minus b square के बराबर रहेगा। ये भी फॉर्मूला याद कर लीजिए। अब ये जो है हमारा a square minus b square के बराबर रहेगा, यानी कि यहाँ पे ये जो है ए है और ये जो है इसको बी मान लिया, तो ए का स्क्वायर तो पॉइंट वन एम का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर ज़ीरो पॉइंट फोर का स्क्वायर, यही इसके बराबर रहेगा। ये माइनस है प्लस है, यानी कि ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर किसी में से ले लीजिए, ए स्क्वायर बी स्क्वायर, तो माइनस बीच में रहेगा। अब जब आप इसको वन पॉइंट वन का स्क्वायर करेंगे या इलेवन का स्क्वायर अगर हम कहें तो ये आ जाएगा आपका वन पॉइंट टू वन एम का स्क्वायर माइनस, और फोर का क्या होता है, फोर का सिक्सटीन होता है, तो लेकिन यहाँ पे क्या आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स आ जाएगा। तो ये जो है आपका आंसर रहेगा। तो इस तरह से आप इसको सोल्व करेंगे। चलिए नेक्स्ट टर्म लेते हैं। जो नेक्स्ट टर्म है हमारे पास वो क्या है, वो सीधी ही हमें दी है कि A square plus B square, A square plus B का स्क्वायर ये दिया है, और इसको मल्टीप्लाई करना है minus A square plus B का स्क्वायर से, minus A square plus B का स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना है। अब देखिए ये तो प्लस का है, आप इसको कैसे भी लिख सकते हैं, यानी कि आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, B square plus A square लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं। ये हमने ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पे माइनस का ए स्क्वायर है, तो हम इसको B square minus A square इस तरह से लिख सकते हैं। बी स्क्वायर प्लस का है आगे ले लिया, ए स्क्वायर इधर। ये लिखने का क्या मतलब था कि ये प्लस का है ये माइनस का है, लेकिन टर्म सेम है ये, यानी कि एक ही तरह का है, जो हमारा ये एक्सप्रेशन है एक ही तरह का है, ताकि हम जो है अपना फॉर्मूला बना सकें कौन सा, यानी कि यहाँ पे क्या आएगा, बी के स्क्वायर का स्क्वायर माइनस ए के स्क्वायर का स्क्वायर, ये फॉर्मूला बना सकें। वही है, इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर माइनस था तो ये पहले ही स्क्वायर है तो इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, और ये क्या आ जाएगा बी की फोर माइनस ए की फोर, सिंपल है। तो ये क्वेश्चन हमारा सोल्व हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट टर्म जो लेते हैं वो क्या है, इसके अंदर हमारे पास है सिक्स एक्स माइनस सेवन ये है, और इसी के साथ है सिक्स एक्स प्लस सेवन। अब इसको करना है तो क्या आएगा, ए का स्क्वायर यानी कि सिक्स एक्स का स्क्वायर माइनस सेवन का स्क्वायर माइनस यानी कि बी का स्क्वायर, ये आ गया। अब सिक्स का क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स एक्स का एक्स का स्क्वायर, और सेवन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, यानी कि seven into seven forty nine हो जाएगा। तो ये रहेगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन सोल्व करते हैं, वो है हमारे पास, यहीं पे कर लेते हैं, वो है हमारे पास माइनस ए प्लस सी एक टर्म है, और जो दूसरी टर्म है वो भी है हमारे हमारे पास माइनस ए प्लस सी ये टर्म है। तो यहाँ पे ये क्या है, देखिए सेम टर्म है, तो कहीं पर भी जो आइडेंटिफाई करते हुए आप गड़बड़ मत कीजिएगा। जैसे यहाँ माइनस था यहाँ प्लस था, यहाँ पे बिल्कुल दोनों ही सेम टर्म है। तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या बनता है, माइनस ए प्लस सी का होल स्क्वायर ये बनेगा। अब माइनस ए प्लस सी का होल स्क्वायर क्या है, यानी कि सी माइनस, आप इसको कैसे रीअरेंज कर सकते हैं, सी माइनस ए का होल स्क्वायर बनेगा। तो यहाँ पे फॉर्मूला कौन सा लगेगा, ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B.
क्योंकि a माइनस बी का होल स्क्वायर बन चुकी है, ये इक्वेशन बन चुकी है। तो c square plus a square minus two a c, ये आंसर रहेगा। तो ये सारे जो हमने अभी फॉर्मूला डिस्कस किए हैं ये बार बार से इस तरह से रिपीट होते रहेंगे, कहीं पर कोई आ जाएगा, कहीं पर कोई आ जाएगा। तो x by two three y by four ये आ गया, और इसको हमें मल्टीप्लाई करना है बिल्कुल इसी सेम टर्म से, यानी कि x by two plus three y by four same term से हमें मल्टीप्लाई करना है। सेम टर्म से मल्टीप्लाई करने का क्या मतलब है, x by two plus three y by जो फोर है इसका क्या आ जाएगा, होल का स्क्वायर आ जाएगा। इसका होल का स्क्वायर का क्या मतलब है कि a का स्क्वायर यानी कि x बाई टू का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर यानी कि थ्री वाई बाई फोर का square plus two a b plus two into a x by two into b जो है थ्री वाई बाई फोर ये आ जाएगा। अब x का ये जो अगर आप इसका स्क्वायर करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, x स्क्वायर बाई फोर आ जाएगा, प्लस इसका स्क्वायर करेंगे three into three nine, nine y square और डिवाइड बाय फोर का स्क्वायर क्या हो जाएगा, अगर हम यहाँ पे फोर का स्क्वायर करें तो वो हो जाएगा सिक्सटीन प्लस अब यहाँ से टू को टू कैंसिल आउट कर दीजिए आप, ये क्या आ गया three x y by four आ गया, three x y by four, तो ये जो है इसका आंसर रहेगा। तो इस तरह से आप इसको सोल्व करते रहेंगे। देखिए कितने आसानी से आप जो है सारी टर्म को सोल्व कर सकते हैं। जो नेक्स्ट टर्म है चलिए वो डिस्कस करते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये है seven a minus nine b, seven a minus nine b और यहाँ पर भी क्या है seven a minus nine nine b, ये है सेम टर्म है लेकिन माइनस की है। तो इसमें क्या आ जाएगा seven a minus nine b का होल का स्क्वायर, ये टर्म बनेगी, यानी कि सेवन ए का स्क्वायर प्लस नाइन बी का स्क्वायर, इसका स्क्वायर नाइन, ये बी है, नाइन बी का square minus two a b, two into seven a into nine b ये आ जाएगा। और उसके बाद जब आप इसको सोल्व करेंगे तो सोल्व करेंगे सेवन का जो स्क्वायर है वो क्या आ जाएगा फोर्टी नाइन और यहाँ पे आ जाएगा ए का स्क्वायर, नाइन का स्क्वायर एटी वन, इसके साथ बी है, बी का स्क्वायर, यहाँ पे two into seven fourteen, fourteen into nine one twenty six आ जाएगा, यानी कि आ जाएगा माइनस वन ट्वेंटी सिक्स और इसके साथ क्या है ए बी, तो ये आ जाएगा। तो ये जो है इसका आंसर रहेगा। तो इस तरह से पहला क्वेश्चन जो है पूरा हमारा सोल्व हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जो कि है हमारा सेकंड क्वेश्चन। और सेकंड क्वेश्चन को हम समझते हैं कि इसके अंदर क्या क्या दिया है और इसको सोल्व करते चलेंगे। तो यूज द आइडेंटिटी, हमें जो है आइडेंटिटी दी गई है x plus a x plus b equal to, ये आइडेंटिटी यूज़ करनी है हमें। देखिए यहाँ लिखा हुआ है यूज़ दिस आइडेंटिटी। तो ये हमने देखा था कि अगर x प्लस ए है x प्लस बी है तो हमें ये आइडेंटिटी कह रहा है कि ये यूज़ करनी है, फाइंड द फॉलोइंग प्रोडक्ट, और इसी से ही हमें ये फॉलोइंग प्रोडक्ट निकालने हैं। इसका कहने का क्या मतलब है, इसका कहने का मतलब है जैसे पहले जो ये क्वेश्चन ले लेते हैं, ये क्या है x प्लस थ्री और x प्लस सेवन, ये है हमारे पास क्वेश्चन। तो हम इसको कैसे सोल्व करेंगे कि x का स्क्वायर यहाँ पे है तो आ जाएगा x का स्क्वायर, क्योंकि पहली जो टर्म है वो x ही है। उसके बाद प्लस a प्लस बी का स्क्वायर, यानी कि यहाँ पर a और जो b है वो ये लिया है इसने, ये वाला और ये वाला, ये दोनों हमें लेने हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, three plus seven into x, मतलब ये बाहर वाली जो टर्म है, जो ये हम पहले पढ़ चुके हैं टर्म a प्लस बी के होल स्क्वायर में, तो इसको इस तरह से लिख सकते हैं प्लस। अब इन दोनों को इन दोनों को प्लस किया है, अब इन दोनों को ही मल्टीप्लाई कर देंगे, इन दोनों को ही मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि थ्री इंटू सेवन ये टर्म हमारी बनेगी। यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस सेवन और three ten x plus seven into three twenty one. तो इस तरह से ये सोल्व हो जाएगा। ये आप समझ गए होंगे कि इस टर्म का कैसे यूज़ किया गया है। दूसरे के अंदर देखते हैं four x plus five, four x plus one, इसके अंदर देखते हैं तो आप कैसे इसका यूज़ करेंगे। फोर एक्स प्लस फाइव और फोर एक्स प्लस वन, इसके अंदर देखते हैं आप कैसे यूज़ करेंगे। तो पहले क्या है, ये वाली टर्म है फोर एक्स, यानी कि इसका स्क्वायर, तो फोर एक्स का स्क्वायर प्लस अब इसका और इसका दोनों का प्लस, यानी कि ये क्या आ जाएगा फाइव प्लस वन, और बाहर क्या आ जाएगा ये जो पहली वाली टर्म है यानी कि फोर एक्स, फोर एक्स प्लस अब इसका और इसका जो जो हमने यहाँ पे प्लस किए हैं ब्रैकेट में, इन्हीं का ही प्रोडक्ट फाइव का और वन का, इस तरह से। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा four into four sixteen, sixteen x का स्क्वायर आ जाएगा plus five plus one six, six into four twenty four, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ट्वेंटी फोर एक्स और फाइव इंटू वन फाइव, ये आ जाएगा आंसर। तो ये सेकंड क्वेश्चन भी हमारा इस तरह से सोल्व हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है थर्ड क्वेश्चन है four x minus five, four x minus one, four x minus five और फोर एक्स माइनस वन। तो इसके लिए जो टर्म का आप यूज़ करेंगे यहाँ पे क्या आ जाएगा, सबसे पहले फोर एक्स का स्क्वायर, वही जो टर्म है हमें यूज़ करनी है। उसके बाद प्लस जो ये है हमारा माइनस फाइव और ये है हमारा माइनस वन, माइनस वन, तो फोर एक्स का स्क्वायर प्लस यहाँ पे आ जाएगा हमारा माइनस फाइव और माइनस वन, ये आ गया। और इसके साथ क्या आ जाएगा पहली टर्म, सॉरी हम ये वाला क्वेश्चन कर रहे हैं फोर्थ वाला, और यहाँ पे फोर एक्स प्लस फाइव है, इसको दोबारा से करते हैं। हम ये करने लग गए थे लेकिन हमें ये करना है, तो इसको दोबारा से करते हैं। फोर एक्स प्लस फाइव है और क्या है फोर एक्स माइनस वन है ये वाला। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा फोर एक्स का स्क्वायर पहली टर्म प्लस जो फाइव माइनस वन है ये, यानी कि ये, और ये माइनस में है तो इसलिए माइनस कर दिया, प्लस का होता प्लस करते, फाइव माइनस वन आ गया। और इसके साथ क्या आ जाएगा फोर एक्स, और उसके बाद जो है प्लस इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि फाइव और माइनस वन को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये क्या आ जाएगा हमारा सिक्सटीन एक्स का स्क्वेयर प्लस यहाँ फोर आ गया, five minus four one, five minus one four, four into four sixteen x, और यहाँ पे क्या आ गया, फाइव को जब माइनस वन से मल्टीप्लाई किया ये क्या आ गया, माइनस का फाइव आ जाएगा। तो इसका ये आंसर रहेगा, थोड़ा ध्यान से कीजिएगा क्योंकि ये सेम थे इसलिए ये क्वेश्चन हमने किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं जो कि है हमारा two x plus five y ये है और two x plus three y ये है। तो अब देखिए two x plus five y और two x plus three y आपको दिया है, तो इसके अंदर क्या करेंगे, सीधा कर लेते हैं टू एक्स का स्क्वायर, उसके बाद इसका और इसका प्लस जो दूसरी दूसरी टर्म है यानी कि five y plus three y, और इसके साथ मल्टीप्लाई में क्या आ जाएगा, टू एक्स आ जाएगा प्लस, अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे जो हमने प्लस किए हैं, फाइव वाई थ्री वाई के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, फोर एक्स का स्क्वायर प्लस पाँच और तीन आठ, आठ वाई और दो यानी कि सोलह एक्स वाई क्योंकि एक्स बाहर है, plus five into three fifteen और वाई दो बार आ जाएगा क्योंकि y into y y square आ जाएगा। तो इस तरह से ये क्वेश्चन सोल्व होगा। तो ये हमारा क्वेश्चन सोल्व हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सोल्व करते हैं जो कि है सिक्स क्वेश्चन। यहाँ पे क्या है, two a square plus nine ये है two a square plus nine, और यहाँ पे क्या है two a square plus five ये चीज़ है। तो इन दोनों को हमें मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू ए स्क्वेयर का स्क्वेयर यही आ गया प्लस, अब इसको और इसको प्लस कर देंगे यानी कि नाइन प्लस फाइव और इनके साथ क्या आ जाएगा टू ए स्क्वेयर, अब प्लस इस इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे नाइन इंटू फाइव ये कर देंगे। तो यहाँ पे क्या आ गया फोर ए की फोर प्लस नौ और पाँच, यहाँ पे क्या आ जाएगा fourteen, fourteen into two twenty eight, twenty eight a square plus nine into five क्या आ जाएगा फोर्टी फाइव। तो ये जो है इसका आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास x y z, x y z minus four, यही है x y z minus four, और यहाँ पे x y z minus two ये है। तो अब इसको कैसे सोल्व करेंगे, एक्स वाई जेड का स्क्वायर आ जाएगा यानी कि ए का स्क्वायर प्लस, अब ये क्या है माइनस फोर है और ये क्या है माइनस टू है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस फोर माइनस टू क्योंकि ये माइनस में है, अगर प्लस में होते तो सीधा फोर प्लस टू कर देते, लेकिन ये भी माइनस का है ये भी माइनस का है, और इसके साथ मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा एक्स वाई जेड और प्लस, अब माइनस फोर को माइनस टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो हमने यहाँ ऐड किए हैं वही यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप इसको सोल्व करेंगे तो x का स्क्वायर वाई का स्क्वायर जेड का स्क्वायर प्लस, अब माइनस फोर और माइनस टू ये क्या हो गए माइनस सिक्स, यानी कि minus six x y z, तो minus six x y z आ जाएगा। और माइनस फोर और माइनस टू जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा प्लस का एट, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, प्लस का एट आ जाएगा। तो इस तरह से दूसरा क्वेश्चन हमने पूरा सॉल्व कर लिया है। चलिए चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। अब जो थर्ड क्वेश्चन है इसको करते हैं सोल्व।
Find the following square by using identities. तो हमें आइडेंटिटीज यूज़ करनी है, वही ए प्लस बी का स्क्वायर, ए माइनस बी का स्क्वायर, जो भी आइडेंटिटी हम यूज़ कर सकते हैं वो हम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले है हमारे पास बी माइनस सेवन का स्क्वायर, बी माइनस सेवन का स्क्वायर, तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा इसमें, ए स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, जो ए माइनस बी के होल का स्क्वायर, यानी कि ये बी है बी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा बी स्क्वायर और उसके बाद जो है प्लस सेवन का स्क्वायर, ये आ जाएगा माइनस टू ए बी, यानी कि two into B into seven यही आएगा। तो इस तरह से लिख लेंगे। तो यहाँ पे ये क्या आ जाएगा, बी का square plus forty nine minus fourteen B, B square minus fourteen B plus forty nine, ये आंसर रहेगा। तो पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया, आसान था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। X Y plus three Z, X Y plus three Z का होल का स्क्वायर। अब इसमें कौन सा लगेगा, ए प्लस बी का होल का स्क्वायर जो है, ए प्लस बी का स्क्वायर जो आता है उसका फॉर्मूला, यानी कि यहाँ पे हम सीधा लिख रहे हैं, इसका स्क्वायर करेंगे तो x square y square plus इसका स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, नाइन जेड स्क्वायर और प्लस टू ए बी, यानी कि two into three six, six X Y Z यही आएगा। तो हमने इसको सीधा सोल्व कर दिया, ये आंसर रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन सोल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सिक्स एक्स का स्क्वायर माइनस फाइव वाई, इसका जो है होल का स्क्वायर दिया गया है। तो वही फॉर्मूला हम लगाएंगे। तो सिक्स एक्स का स्क्वायर जो है, यानी कि सिक्स एक्स का जो स्क्वायर है इसका भी स्क्वायर और प्लस फाइव वाई का square minus two A B, इसको हम पूरा कर रहे हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। टू ए बी यानी कि टू सिक्स एक्स और इन टू फाइव वाई, ये आ जाएगा फाइव वाई। अब यहाँ पे जब आप ये करेंगे तो ये आ जाएगा thirty six x four plus ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव वाई का स्क्वायर, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, two into six twelve, twelve into five sixty आ जाएगा, सिक्सटी। और एक्स इन जो है एक्स हमारा है एक्स और वाई, और सॉरी यहाँ स्क्वायर था तो twenty sixty x square y आ जाएगा, क्योंकि टू ए बी था ना, तो ए तो सिक्स एक्स स्क्वायर है और ये ये है, तो ये थोड़ा ध्यान से करना है। तो इस तरह से ये सोल्व हो जाएगा, ये आंसर रहेगा इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं फटाफट से। अब ये जो है हमारे पास टू बाई थ्री एम और plus three by two N का होल का स्क्वायर यही है। तो ए प्लस बी का जो स्क्वायर है वो फॉर्मूला लगेगा, यानी कि टू बाई थ्री एम का स्क्वायर ले लिया आपने, प्लस इसी तरह से थ्री बाई टू एन का स्क्वायर ले लिया और प्लस टू इंटू ये क्या आ जाएगा A two by three M, ये ए है इंटू थ्री बाई टू एन, तो ये क्या आ जाएगा थ्री बाई टू एन। तो अब जब आप इसको ये टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ, और आप इसको सोल्व करें, सोल्व करेंगे तो ये आपका क्या आ जाएगा, ये ये आ जाएगा फोर बाई नाइन एम का स्क्वायर, ये तो पता चल गया होगा दो दूनी चार और थ्री इंटू थ्री नाइन, यानी कि two into two four, three into three nine और एम का स्क्वायर। इसी तरह से इसको करेंगे, ये नाइन बाई फोर आ जाएगा एन का स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आ जाएगा टू एम एन, टू, ये देखिए थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, टू एम एन, ये आंसर रहेगा इसका। तो इस तरह से सोल्व करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट से सोल्व करते हैं। 0.4 पी माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव क्यू का स्क्वायर, चलिए इसको सोल्व करते हैं, यानी कि 0.4 पी का स्क्वायर प्लस 0.5 क्यू का square minus two into zero point four P into zero point five Q, यही बनेगा इसका। तो इस तरह से इसको सोल्व करेंगे और इसका आंसर क्या आ जाएगा, 0.4 पी का स्क्वायर, 0.4 पी का स्क्वायर यानी कि 0.16 आ जाएगा और पी का square plus 0.5, 5 into five twenty five होता है, यानी कि 0.25 आ जाएगा क्यू का स्क्वायर, क्योंकि पॉइंट है यहाँ तो इसीलिए ये हम लिख रहे हैं। तो 0.25 क्यू का स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, अब देखिए टू है, इसको हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि जीरो जीरो पॉइंट फोर को टू से एट आ गया, यानी कि फोर ले लीजिए सीधा, four into two eight, eight into five forty आ जाता है, यानी कि फोर्टी का क्या मतलब रहेगा यहाँ पे zero point four P Q. इसको आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, two into four by ten और फाइव बाई टेन, तो ऐसे भी सोल्व कर सकते हैं, यानी कि फाइव टू जा टेन और टू टू से कैंसिल आउट हो गया, और यहाँ पे क्या आ गया, ये टेन को जब ऊपर ले जाएंगे ज़ीरो पॉइंट फोर, यानी कि यही जो है आ गया, और क्यू multiplication में है ही। इस तरह से सोल्व कर सकते हैं, या two into four eight, eight into five forty, और जो पॉइंट में आप लेंगे तो ज़ीरो पॉइंट फोर यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से ये क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो सोल्व कर लेते हैं फटाफट से। Two x five plus five y, इसका जो है होल का स्क्वायर, तो इसका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, हम डायरेक्ट कर रहे हैं इसका स्क्वायर यानी कि चार x square y square plus इसका स्क्वायर यानी कि पच्चीस वाई का स्क्वायर और प्लस टू ए बी, यानी कि दो को गुना करना है इसके साथ, two into two four x y और फोर को फाइव से यानी कि ट्वेंटी, ट्वेंटी एक्स और वाई वाई स्क्वायर यानी कि ट्वेंटी एक्स वाई स्क्वायर। एक बार आपको अगर ये करना आ गया तो आप फटाफट से जो है आंसर लिख सकते हैं, तो ये इसका आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं जो कि है हमारा फोर्थ क्वेश्चन। इसके अंदर हमें सिंप्लीफाई करना है इन चीज़ों को।
तो simplify a square minus b square, इसको हमें सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई यानी कि पहले ही हमें दिया है a square minus b square का स्केयर क्या होगा, तो ये कहता है कि क्या होगा, तो वही ए माइन जो ए माइनस बी का पूरे का स्केयर होता है, यहाँ पे ए क्या है, सिर्फ ए स्केयर है, ये ही फ़र्क है यहाँ पे, और बी क्या है, बी स्केयर है, और यहाँ पे माइनस का निशान है तो minus two a square b square यही आ जाएगा। यानी कि ए की फोर प्लस बी की four minus two a square b square, ये इसका आंसर रहेगा। ठीक है, तो ये जो है सोल्व हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे दिया है टू एक्स प्लस फाइव ये दिया है और उसका स्केयर दिया है माइनस, यहाँ पे क्या है टू एक्स माइनस फाइव इसका भी स्केयर दिया है, तो यहाँ पे माइनस का निशान है। पहले हम इसको अलग से सॉल्व करेंगे, इसको अलग से सॉल्व करेंगे और फिर जो है दोनों को माइनस कर देंगे, यानी कि ए प्लस बी का स्केयर क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा फोर एक्स स्केयर आप करके देखिए साथ साथ में, यहाँ पे twenty x plus twenty five ये बनेगा, और माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा four x square plus twenty x minus twenty five, क्योंकि ये माइनस का निशान बाहर है तो वो अंदर चला जाएगा, इस तरह से वो चलेगा। तो माइनस जब अंदर जाएगा तो इस तरह से माइनस के प्लस हो जाएंगे, तो ये आप करिएगा सोल्व इसको। तो यहाँ पे देखिए फोर एक्स के साथ ये कट आउट हो गया और बीस और बीस क्या हो गया चालीस, पच्चीस के साथ पच्चीस कैंसिल आउट हो गया, आंसर क्या आ गया चालीस एक्स, ये आंसर आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगर आपको सारी टर्म अच्छी तरह से क्लियर हो गई हैं तो ये आसान रहेंगे क्वेश्चन। एट एन का स्केयर, चलिए इसको सोल्व करते हैं। तो ये क्या आएगा इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो है ये ए माइनस बी का स्केयर है और ये ए प्लस बी का स्केयर है। ए माइनस बी का स्केयर यानी कि सेवन एम का स्केयर जब आएगा फोर्टीन एम का स्केयर आ जाएगा, प्लस एट एन का स्केयर यानी कि सिक्सटी फोर एन का स्केयर और माइनस टू ए बी, तो वही चीज़ आएगी। तो यहाँ पे प्लस जब हम इसका स्केयर करेंगे तो ये क्या आ जाएगा सिक्सटी फोर एन का स्केयर और माइनस टू ए बी यानी कि two into seven into eight वो चीज़। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा जब आप उसको मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ बारह एम एन, तो ये आ गया हमारा इसका। इसमें हमें प्लस करना है इसको, यानी कि ए स्केयर फोर्टी नाइन एम का square plus b square sixty four n का स्केयर और plus two a b, two into four seven two fourteen, fourteen into eight one twelve, one twelve m n ये आ गया। तो ये हमें जो है ये दोनों प्लस कर देने हैं। जब आप इन दोनों को प्लस करेंगे तो फोर्टी नाइन एम स्केयर और फोर्टी नाइन एम स्केयर, ये क्या आ जाएगा फोर्टी नाइन और फोर्टी नाइन क्या होता है नाइन्टी एट, ये आ गया। अब यहाँ पे सिक्सटी फोर एन का स्केयर है और सिक्सटी फोर एन का स्केयर, ये कितना आ जाएगा सिक्सटी फोर प्लस सिक्सटी फोर होता है वन ट्वेंटी एट, तो वन ट्वेंटी एट एन, ये माइनस का है यहाँ प्लस का है, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये हमारा आंसर रहेगा। तो इस तरह से आप इसको सोल्व करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट है four m plus five n का square, four m plus five n का स्क्वेयर ये आ गया, plus five m plus four n का स्क्वेयर ये आ गया। तो ए प्लस बी का स्क्वेयर और ए प्लस बी का स्क्वेयर सेम है, तो यहाँ पे ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा सिक्सटीन एम का स्क्वेयर यानी कि ए का स्क्वेयर, और इसका जो ट्वेंटी फाइव एन का square plus two a b, two a b क्या आ जाएगा यहाँ पे चालीस एम एन, इसको प्लस करना है इसमें, इसमें प्लस करना है यानी कि यहाँ पे जो है ए का स्क्वेयर क्या आ जाएगा पच्चीस एम का स्क्वेयर, बी का स्क्वेयर यानी कि प्लस सिक्सटीन एन का square plus two a b, plus two a b यानी कि वही फोर्टी एम एन ये आ गया। अब देखिए सारे प्लस हैं तो डबल कर देना है सीधा सबका, यानी कि सोलह एम स्क्वेयर और सोलह सॉरी यहाँ सोलह एम स्क्वेयर है, यहाँ पच्चीस एम स्क्वेयर है, प्लस करना पड़ेगा, सोलह एम स्क्वेयर है यहाँ पच्चीस एम स्क्वेयर है, तो ये क्या आ जाएगा इकतालीस एम स्क्वेयर, पच्चीस एन स्क्वेयर है सोलह एन स्क्वेयर है, तो ये भी क्या आ जाएगा इकतालीस एन का स्क्वेयर, चालीस एम एन है चालीस एम एन है, ये जो है टोटल क्या हो जाएगा चालीस और चालीस अस्सी एम एन। तो इस तरह से आप इसको सोल्व करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उम्मीद है आपको ये समझ आ रहे होंगे जो ये क्वेश्चन है। 1.5 क्यू का स्क्वेयर ये ये वाला क्वेश्चन है, और माइनस क्या करना है 1.5 पी माइनस 2.5 क्यू का स्क्वेयर। तो ये जो है पॉइंट वाले हैं, तो पॉइंट वाले थोड़ा सा आपको ध्यान से करने पड़ते हैं क्योंकि पॉइंट लगाते वक्त कोई गड़बड़ ना हो, तो ये ध्यान रखिएगा। तो 6.25 है, तो जब आप इसका स्क्वायर करेंगे तो ये 625 होता है, तो आगे से एक छोड़ के पॉइंट लगा देंगे, 6.25 आ जाएगा, और इसके साथ p है यानी कि p का स्क्वायर प्लस अब 15 का स्क्वायर यानी कि 1.5 का स्क्वायर, तो ये क्या आ जाएगा 225 होता है तो 2.25 और क्यू का स्क्वायर ये आ जाएगा, और माइनस टू ए बी यानी कि टू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे इससे मल्टीप्लाई करेंगे और पी क्यू है ही, यानी कि यहाँ पे क्या आ जाएगा जब आप मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा seven point five P Q, क्योंकि ये देखिए जब आप टू को मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ और इसके साथ तो आपको सेवन पॉइंट फाइव पी क्यू मिलेगा, आप करके देख सकते हैं इसको। तो इसी तरह से जब इसको आप करेंगे, अब 1.5 का जो स्क्वायर है वो आपको पता ही है कि वो 225 होता है, तो 2.25 पी का स्क्वायर। अब इसका भी स्क्वायर आपको पता है 2.5 का 25 का स्क्वायर यानी कि 625 6.25 का क्यू का स्क्वायर ये आ गया, और माइनस क्या है यहाँ पे जब टू ए बी करेंगे तो टू यहाँ पे क्या आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव पी क्यू आ जाएगा, तो ये आ जाएगा। तो जैसे ही आप इसको सोल्व करेंगे तो सोल्व करेंगे तो यहाँ पे देखिए six point two five P square में से two point two five P square आप घटाएंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा फोर पी स्क्वायर आ जाएगा, क्योंकि पॉइंट टू फाइव और पॉइंट टू फाइव तो जीरो हो जाएंगे, छः में से दो गया चार, चार P square, four P square आ गया। उसके बाद जो है Two point two five Q square है और यहाँ पे six point two five Q square है, ये दोनों ऐड हो जाएंगे। तो यहाँ पे जब आप ऐड करेंगे इसको, तो ऐड होने के बाद जैसे कि यहाँ पे आप करके देख सकते हैं सिक्स पॉइंट टू फाइव, ये माइनस का रहेगा, सॉरी क्योंकि ये माइनस है, माइनस अंदर चला जाएगा, तो माइनस का सिक्स पॉइंट टू फाइव और टू पॉइंट टू फाइव क्यू का स्क्वायर, यहाँ पे ये टू पॉइंट टू फाइव माइनस कर दे, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो और ये फोर, यानी कि ये फोर आ जाएगा, माइनस का फोर, तो माइनस का फोर क्यू स्क्वायर आप इसको लिख सकते हैं, माइनस का फोर क्यू स्क्वायर आ जाएगा जब इसमें से माइनस करेंगे, और ये माइनस का सेवन पॉइंट फाइव और ये माइनस अंदर जाएगा तो ये प्लस का हो जाएगा, ये कट आउट हो जाएगा, इस तरह से ये आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से जो है पॉइंट वाला भी आप सोल्व कर सकते हैं, बस थोड़ा सा multiplication में ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है A B plus B C, इसका जो स्क्वायर है minus two A B square C, अब ये करना है हमें, तो इसका जो है होल स्क्वायर है ये ऐसे ही रहेगा, तो इसको हमें सोल्व करना है, यानी कि इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा A square B square plus B square C square plus two को इनसे मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि ये क्या आ जाएगा two A B square C, क्योंकि two into A B into B C आएगा, बी बी कॉमन है, जब मल्टीप्लाई होगा तो बी स्क्वायर आ जाएगा, तो two A B square C आ जाएगा। इसको आप करके देखिएगा तो ये आ जाएगा आपके पास, और माइनस क्या है यहाँ पे two A B square C पहले से ही है ये, तो ये और ये ये तो कैंसिल आउट हो गए, आंसर क्या बच गया, ये आंसर बच गया। तो इस तरह से आप इसको सोल्व करेंगे। नेक्स्ट जो है M square minus N square M का स्क्वायर, ये आ गया, plus two M cube N का स्क्वायर, ये आ गया। अब इसको आप जो है स्क्वायर करेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, यानी कि एम की पावर फोर आ गई, माइनस माइनस अगर टू ए बी करेंगे पहले तो माइनस लेना पड़ेगा, लेकिन अगर बी का स्क्वायर करेंगे तो एन फोर एम का स्क्वायर यही आएगा, और माइनस टू ए बी यानी कि टू एम स्क्वायर और एन स्क्वायर एम है, तो एम भी है यहाँ एम स्क्वायर है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एम क्यूब, यानी कि एम क्यूब एन स्क्वायर हो जाएगा, प्लस में ये क्या है टू एम क्यूब एन का स्क्वायर, ये पहले ही है, यहाँ पे एम स्क्वायर है और एम है, यानी कि ये भी यही टर्म बनेगी, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये आंसर बच जाएगा। तो इस तरह से देखिए चारों के चार क्वेश्चन हमने सोल्व किए हैं। अगर आपको a प्लस बी का स्क्वायर, ए माइनस बी का स्क्वायर और a square a mine a minus B है, ए प्लस बी है, उनका ये सारी टर्म अगर याद रहती हैं तो आप आसानी से सारे क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, आपको सारे फॉर्मूला याद होने चाहिए। तो इसी तरह की वीडियोज़ के लिए, मैथ और साइंस की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे जुड़े रह सकते हैं और हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।